Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम answer key चैलेंज, OMR चैलेंज और रिकॉर्डेड Response के बारे में बात करेंगे, क्योंकि नीट के Result से पहले एनटीए द्वारा ये रिलीज की जाती हैं, answer key रिलीज किया जाता है, OMR रिलीज किया जाता है और रिकॉर्डेड Response रिलीज किया जाता है। तो इन पर क्या-क्या एक्शन होता है, किस प्रकार से OMR चैलेंज की जाती है, किस प्रकार से आप रिकॉर्डेड Response को चेक कर सकते हैं और किस प्रकार से answer key को चैलेंज करना है, किस प्रकार से OMR चैलेंज करना है, इस इन सब के बारे में मैं आपको इस वीडियो में समझाऊँगा। तो जो एनटीए द्वारा Result से पहले एक्टिविटीज की जाएगी वो answer key रिलीज की होगी, उसके बाद में OMR रिलीज की होगी और रिकॉर्डेड Response रिलीज की होगी। यानी कि answer key भी रिलीज की जाएगी Result से पहले, OMR Sheet भी रिलीज की जाएगी और रिकॉर्डेड Response भी रिलीज किया जाएगा। इनको कैसे चेक करना है और किस प्रकार से चैलेंज करना है, आइए इस प्रोसेस के बारे में हम आगे समझ लेते हैं। तो चैलेंज करने के लिए मैं आपको प्रोसेस बता देता हूं। इसकी fees भी लगती है, यानी कि जो answer key चैलेंज की है वो टू हंड्रेड रुपीज fees है पर क्वेश्चन की। आप जो भी क्वेश्चन चैलेंज करना है तो उसके लिए आपको टू हंड्रेड रुपीज पे करने पड़ेंगे, जो नॉन रिफंडेबल हैं। ऐसा ही OMR चैलेंज के लिए है। OMR चैलेंज के लिए भी पर क्वेश्चन आपको टू हंड्रेड रुपीज पे करने होंगे। तो ये तो होगी इसकी fees. अब आइए आपको मैं प्रोसेस बता देता हूं कि इसको आपने चैलेंज कैसे करना है। तो चैलेंज करने के लिए आपको इसकी वेबसाइट पर जाना है। तो वेबसाइट पर जाने से पहले मैं आपको यहां पर बता दूं कि अगर आप Counselling के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो इसके लिए हमारी all india quota, state, ayush, veterinary सभी की बुक available है। इसको आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर वेबसाइट W W W dot chopra education dot in से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इसमें मेन बात यह है कि 23 के लिए चॉइस लिस्ट दी गई है, जिसके अकॉर्डिंग आप चॉइस फिल कर सकते हैं। बॉन्ड की डिटेल्स है, Counselling प्रोसेस के बारे में बताया गया है। इसमें round wise, category wise, college wise cut off दी गई है प्रीवियस 4 इयर्स की, जिससे आप Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन सी कॉलेज मिलने की पॉसिबिलिटी है। इसके अलावा स्टेट की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी available है, हर एक स्टेट के प्रोसेस को समझाया गया है और इसमें ओपन स्टेट्स हैं उसके बारे में भी पूरी जानकारी दी गई है। इन बुक्स में सारी जानकारी available है। मैं सोचता हूं ये आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेंगी। अभी बात करते हैं हम answer key, OMR चैलेंज के बारे में और रिकॉर्ड Response के बारे में, यानी कि ये होते क्या हैं पहले मैं आपको बता देता हूं यहाँ पर। तो अभी तो answer key रिलीज हुई नहीं है 23 के लिए, ये जल्द ही रिलीज होने की पॉसिबिलिटी है, लेकिन मैं आपको ये एडवांस में बता रहा हूं।
अभी कुछ ही दिन में एनटीए द्वारा आंसर की रिलीज की जाएगी, Response रिलीज किए जाएंगे जो रिकॉर्ड हुए हैं, और इसके बाद में OMR Sheet रिलीज की जाएगी। तो ये होते क्या हैं, तो सबसे पहले हम आंसर की चैलेंज के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर एनटीए किसी क्वेश्चन का आंसर देता है और आप मानते हैं कि वो आंसर सही नहीं है, उसका आंसर गलत है और उसका ये दूसरा आंसर होना चाहिए, तो उस आंसर को आप चैलेंज कर सकते हैं। उस क्वेश्चन को आप चैलेंज कर सकते हैं कि इसका आंसर ये नहीं है, ये होना चाहिए, और उसके लिए जो fees मैंने बताई है टू हंड्रेड रुपीज आपको पे करनी पड़ेगी पर क्वेश्चन। आप कितने भी क्वेश्चन आप चैलेंज कर सकते हैं, इसकी कोई लिमिट नहीं है। हर एक क्वेश्चन की दो सौ रुपए fees लगेगी इसमें। तो ये तो हो गया आंसर चैलेंज का, यानी कि आप आंसर चैलेंज कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा नहीं लगता है कि इस क्वेश्चन का आंसर जो एनटीए ने दिया है ये गलत है तो आप उसको चैलेंज कर सकते हैं। इसके बाद ओएमआर चैलेंज की बात है, तो ओएमआर चैलेंज में आप ये देखते हैं कि जो आपने ओएमआर में Response दिया है एनटीए ने वो कैप्चर नहीं किया तो उसको आप चैलेंज कर सकते हैं। एनटीए ने दूसरा कैप्चर कर लिया है, ओएमआर में जो आपने दिया है आंसर दिया है वो दूसरा कैप्चर कर लिया है, तो आप उसको चैलेंज कर सकते हैं। उसकी fees भी टू हंड्रेड रुपीज पर क्वेश्चन है और ये दोनों fees ही नॉन रिफंडेबल है, यानी कि आपके लिए ये रिफंड नहीं होंगी। आपका क्वेश्चन सही है गलत है कुछ भी है, ये बिल्कुल रिफंड नहीं होंगी ये fees. अब देख लेते हैं कि किस प्रकार से ये आंसर की चैलेंज करनी होगी। तो मैं यहाँ पर आपको 22 का एग्जांपल बता रहा हूं क्योंकि अभी आंसर की चैलेंज आंसर की आई नहीं है एनटीए की। जैसे ही 2023 के लिए आंसर की जारी हो जाएगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे, लेकिन यहाँ मैं प्रोसेस समझा देता हूं प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग। तो आपने पहले लॉगिन करना है नीट की वेबसाइट पर। लॉगिन करने के बाद में लॉगिन आप पासवर्ड से भी कर सकते हैं, एप्लीकेशन नंबर फिल करके, और डेट ऑफ बर्थ से भी कर सकते हैं। तो लॉगिन करने के बाद में आपने साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करना। जैसे ही साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखो, यहाँ पर डाउनलोड कंफर्मेशन पेज का ऑप्शन मिलेगा। अगर किसी ने कंफर्मेशन पेज डाउनलोड नहीं किया है नीट का application form फिल करते समय तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद में यहाँ आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक व्यू आंसर की का और व्यू चैलेंज ओएमआर का। इसमें आपको ओएमआर भी व्यू होगी, Response Sheet भी व्यू होगी, इसको आप चैलेंज करने का ऑप्शन भी आपको यहां पर मिलेगा। तो अगर आपको आंसर की चैलेंज करना है तो आपको view oblique challenge answer key पर क्लिक करना पड़ेगा। अगर ओएमआर चैलेंज करना है तो व्यू ओब्लिक चैलेंज ओएमआर पर क्लिक करना है। पहले हम आंसर की देख लेते हैं कि किस प्रकार से चैलेंज करनी है। तो आपको click view oblique challenge answer key पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा, यानी कि यहाँ पर क्वेश्चन आईडी लिखा हुआ है, कौन सा क्वेश्चन है और उसकी आंसर की क्या है। आपके लॉगिन से आपकी आंसर की यहाँ डाउनलोड हो जाएगी, जो भी आपका कोड है क्वेश्चन पेपर का उसके अकॉर्डिंग ये हो जाएगी। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन का एनटीए ने फ़र्स्ट आंसर दिया है, second क्वेश्चन का second आंसर दिया है, थर्ड क्वेश्चन का थ्री आंसर दिया है, फोर्थ क्वेश्चन का टू आंसर दिया है। तो ये एनटीए ने आंसर की रिलीज़ की है, इस प्रकार से आंसर दिए हैं क्वेश्चंस के। अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं, इस क्वेश्चन का ये आंसर नहीं होना चाहिए, ये होना चाहिए, तो यहाँ पर आप टिक कर सकते हैं। जैसे मान लो यहाँ पर 12 नंबर क्वेश्चन है, इसका आंसर एनटीए ने थ्री दिया है, लेकिन आप सोच रहे हैं इनमें कोई भी आंसर नहीं है तो नन ऑफ़ these कर सकते हैं। अगर आप सोच रहे हैं एनटीए ने थ्री दिया है लेकिन इसका टू होना चाहिए, तो आप टू पर टिक कर सकते हैं यहाँ पर। तो इस प्रकार से ये चैलेंज हो जाएगा आपका आंसर की का पर्टिकुलर क्वेश्चन। आप कितने भी क्वेश्चन चैलेंज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। इसके बाद में जस्टिफिकेशन के लिए आप यहाँ फ़ाइल भी अपलोड कर सकते हैं, जिसमें आप ये लिख सकते हैं एनटीए को कि इस कारण से इसका ये आंसर होना चाहिए, आपने ये आंसर दिया है वो गलत दिया है, इस कारण से ये आंसर इसका करेक्ट होगा। तो आप यहाँ फ़ाइल चूज़ फ़ाइल पर क्लिक करके सबमिट योर क्लेम पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर सबमिट योर क्लेम पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा आपको कि आपने कौन सा क्वेश्चन क्लेम किया है। उसके बाद में आप इसको मॉडिफाई करना चाहते हैं तो मॉडिफाई कर सकते हैं, और आगे आप इसको क्लेम करना चाह रहे हैं तो पे fees करके, यानी कि पर क्वेश्चन दो सौ रुपए है। जैसे आपने आपने फाइव क्वेश्चन अगर चैलेंज किए हैं तो वन थाउज़ेंड रुपीज़ एक साथ ही पे करके आप आंसर की चैलेंज हो जाएगी। इसके बाद में आंसर की जैसे ही चैलेंज करेंगे, एक डेट निश्चित की जाएगी एनटीए द्वारा कि इस डेट तक आपको आंसर की चैलेंज करना है। उस डेट के बाद में एनटीए द्वारा, एक्सपर्ट टीम द्वारा सभी जो रिस्पॉन्स आए हैं, जो चैलेंज आए हैं, उनको एक्सपर्ट टीम द्वारा रिव्यू किया जाएगा और किसी क्वेश्चन का गलत आंसर है एनटीए उसको दूसरा चेंज करता है तो रिवाइज्ड आंसर की डाली जाएगी। तो ये प्रोसेस है आंसर की चैलेंज का, और उसके बाद में रिवाइज्ड आंसर की के अकॉर्डिंग ही Result तैयार किया जाएगा। तो ये तो प्रोसेस है आंसर की का। अभी आपने आंसर का जस्टिफिकेशन किस प्रकार से देना है, फ़ाइल अपलोड किस प्रकार से करनी है, तो मैंने यहाँ एग्जांपल के तौर पर यहाँ समझाया। जैसे क्वेश्चन नंबर आप लिख देंगे यहाँ पर, पेपर कोड जो भी है आपका, और उसका आंसर क्या होना चाहिए यहाँ आप जस्टिफाई कर देंगे। तो ये मैंने एग्जाम्पल के तौर पर आपको यहाँ पर बताया है। अब बात करते हैं हम ओमार चैलेंज की। तो ओमार चैलेंज किस कंडीशन में किया जाता है? ओमार चैलेंज उस कंडीशन में किया जाता है कि आपने जो ओमार में Response दिया है वो एनटीए ने सही कैप्चर नहीं किया है, यानी आपने दिया दूसरा है, कैप्चर दूसरा कर लिया है। हालाँकि ये ऐसा होता नहीं है, मशीन द्वारा चेक होता है पूरा का पूरा, लेकिन फिर भी आप समझ रहे हैं कि ऐसा होना चाहिए तो आप इसको इसके लिए आप क्लेम कर सकते हैं। तो आपने यहाँ पर ओमार चैलेंज पर क्लिक करना है, दूसरे ऑप्शन ओमार चैलेंज पर क्लिक करना है। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आपकी OMR Sheet यहाँ पर व्यू हो जाएगी। जैसे आप सोच रहे हैं यहाँ जैसे 62 नंबर क्वेश्चन है, इस 62 नंबर क्वेश्चन में दो आंसर दे दिए हैं आपने, एक दे दिया है टू नंबर और एक दे दिया है फोर नंबर। अब टू नंबर आपने छोटा ही किया है, इसमें तो मैंने बड़ा कर रखा है, लेकिन अगर छोटा ही किया है तो आप सोच रहे हैं फोर नंबर सही है इसका, फोर नंबर मेरा यहाँ करेक्ट होना चाहिए। ये आंसर जो OMR Sheet है इससे फोर नंबर ही डिटेक्ट होना चाहिए इसमें। तो इसके लिए आप चैलेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको रिकॉर्डेड Response जो आपकी OMR Sheet है उसके अकॉर्डिंग यहाँ मिलेंगे। ये क्वेश्चन नंबर है। तो यहाँ पर मान लो 64 62 क्वेश्चन था, एनटीए ने इसमें स्टार दिया है क्योंकि आपने एक से ज्यादा आंसर दिए हैं तो यहाँ पर स्टार दे दिया गया है, इसका कोई आंसर, कोई नंबर, कोई मार्क्स नहीं मिलेगा। तो आप इसको चैलेंज कर सकते हैं कि यहाँ फोर ऑप्शन होना चाहिए, यहाँ फोर ऑप्शन होना चाहिए। आपने दो और फोर दिए हैं तो यहाँ सोच रहे हैं कि फोर ऑप्शन होना चाहिए, तो आप इसको चैलेंज कर सकते हैं। फोर पर टिक करके आप चैलेंज कर सकते हैं, फिर सेव your claim पर क्लिक करेंगे। आप और भी सारे क्वेश्चन कर सकते हैं, इसकी कोई लिमिट नहीं है, कितने भी आप क्लेम कर सकते हैं। जैसे ही क्लेम करेंगे यहाँ पर आप जस्टिफाई भी दे देंगे, यहाँ पर लिखा आएगा 62 नंबर क्वेश्चन है, उसमें रिकॉर्डेड Response स्टार है, आप क्लेम कर रहे हैं फोर ऑप्शन इसका। चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, जो भी जस्टिफिकेशन देना है आपने यहाँ राइट कर देंगे, फाइल अपलोड कर देंगे, सेव your claim और fees पे करेंगे। यहाँ पर मॉडिफाई करना है तो यहाँ पर क्लिक कर दें, तो save your claim and fees पर क्लिक करेंगे तो एनटीए द्वारा फिर से आपकी OMR चेक की जाएगी और उसमें एनटीए को लगता है कि हाँ हमने इसका गलत आंसर दिया है, तो फिर से वो करेक्ट करके उसी के अकॉर्डिंग वो Result तैयार करेंगे। अगर आपका आंसर एक्सेप्ट हो जाता है तो, अगर आपका जो क्लेम है वो जस्टिफाई है तो एनटीए इसको फिर से रिव्यू करेगा, फिर से आंसर शीट चेक करेगा, आपकी OMR चेक करेगा और फिर उसके अकॉर्डिंग ही Result तैयार करेगा। तो ये जानकारी थी OMR के बारे में, आंसर शीट चैलेंज के बारे में, Response शीट के बारे में। ये काफी सारे स्टूडेंट इसमें गलतियां करते हैं। आप एक बार अपने OMR को, जैसे ही OMR Sheet जारी हो जाएगी, आप अपने OMR को पूरी तरह से एक एक क्वेश्चन चेक कर लें। आप इस OMR को Response शीट के अकॉर्डिंग भी टेली करें। ये है आपकी Response शीट, यानी कि फर्स्ट का फोर जो ऑप्शन है वो रिकॉर्ड किया है एनटीए ने। आप अपने OMR Sheet से देखें, आपने फर्स्ट में फोर ही ऑप्शन दिया है यहाँ, तो ये बिल्कुल सही करेक्ट Response है। इसके बाद second का वन दिया है, आपने आंसर दिया है और एनटीए ने भी इसका वन ही यहाँ पर Response रिकॉर्ड किया है। तो इस प्रकार से आप एक एक क्वेश्चन का 180 क्वेश्चन का आप अपने OMR के मुताबिक यहाँ से चेक कर लें ताकि किसी प्रकार की कोई आगे गलती ना हो। ये आपने रिकॉर्ड एक बार अपने प्रूफ के लिए सेव करके रख लेना है, OMR को भी सेव करके रख लें और इसके बाद में आप answer key को भी सेव करके रख लें और Response रिकॉर्डेड को भी सेव करके रख लें। जो Response रिकॉर्डेड है, यानी कि Response रिकॉर्डेड का मतलब मैं फिर से बता देता हूं, ये मतलब है इसका कि आपने OMR में क्या आंसर दिया है, एनटीए ने उसको क्या रिकॉर्ड किया है, वही आपको इसमें बताया जा रहा है रिकॉर्डेड Response में। तो आप इसको एक बार जरूर चेक कर लें answer key के अकॉर्डिंग। बाकी इंफॉर्मेशन जैसे ही answer key रिलीज हो जाएगी, 23 की OMR रिलीज हो जाएगी, रिकॉर्डेड Response रिलीज हो जाएंगे तब हम इसके बारे में आपको फिर से एक ब्रीफली वीडियो बना करके बता देंगे कि कौन सी डेट तक इसका आप आंसर चैलेंज कर सकते हैं, OMR चैलेंज कर सकते हैं। इसके बारे में हमारे चैनल पर आपको पूरी जानकारी मिलेगी। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक व शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।